यूज़र से जब भी इनपुट लिया जाता है तो आप इनपुट का फंक्शन इस्तेमाल करते हैं। इनपुट का फंक्शन यूज़र से कंसोल लाइन पर जब ये एग्जीक्यूट होता है तो इनपुट मांगता है। अहम बात इसमें याद रखने की ये है कि जब भी यूज़र से इनपुट लिया जाता है वो इनपुट चाहे नंबर हो या कोई अल्फ़ाबेट हो, स्ट्रिंग फॉर्मेट में होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर यूज़र से आपने इनपुट मांगा कि कोई नंबर इनपुट करें और उसने नंबर इनपुट किया फाइव, तो ये फाइव अगर वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं तो ये फाइव वेरिएबल में एज आ स्ट्रिंग स्टोर होगा, इंटीजर स्टोर नहीं होगा। तो जब कभी भी हमें यूज़र से इनपुट लेना है और उसे इंटीजर के तौर पे सेव करना है, अगर वो वाकई इंटीजर है, तो हमें उसको टाइप कास्ट करना पड़ता है। ये हमने देखा था, यूज़र से इनपुट लेके हमने इंटीजर से उसको टाइप कास्ट किया था ताकि जो नंबर आया है वो नंबर की फॉर्म में वेरिएबल में स्टोर हो जाए और हम उसको एज अ नंबर ट्रीट कर सकें, उस पर मज़ीद एज अ नंबर कोई ऑपरेशन परफॉर्म कर सकें, मैथमेटिक्स अप्लाई कर सकें। अगर हम उसको नंबर में कन्वर्ट नहीं करेंगे, फॉर एग्जांपल आपने एक यूज़र इनपुट लिया फाइव, दोबारा यूज़र ने इनपुट दिया टेन, अब मैं कहता हूँ कि भाई दोनों वेरिएबल्स को प्लस कर दिया जाए तो फाइव और टेन मिलकर ये फाइव वन ज़ीरो बनेगा, फिफ्टीन नहीं बनेगा, क्योंकि उसकी टाइप स्ट्रिंग थी और स्ट्रिंग प्लस नहीं होते बल्कि स्ट्रिंग कॉन्केटिनेट होते हैं। अगर हम वाकई चाहते हैं कि ये एज अ इंटीजर प्लस हो जाए तो हमें इन दोनों यूज़र Inputs को पहले टाइप कास्ट करके इंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर फाइव और टेन जब ऐड होंगे इंटीजर में होके तो ये आंसर आपके पास फिफ्टीन आएगा।